पिशाली अपने हेलो स्वागत के की चैनल All-C計 नार MURUST स्वागत है आपका you की की चैनल पे मेरा नाम है की रन भावर आज के इस वीडेो में हम कaver कर रहे हैं सभी राज्यों के मुख्य मंत्री अभी जितनी भी नए मुख्य मंत्री बने है सारे मैंने इस वीडियो में कवर किये हैं, बिल्कुल न्यू अपडेट वीडियो है, वीडियो को पूरा दिखेगा, यहां से एक कोश्चन जरूर आपके एक्जाम में पूछा जाएगा आप सभी से रिक्वेस्ट है, हमारी इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, और जो यह बेल है, उस पे औल प्रेस जरूर कर ले चले स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड आमसे क्यूस, मैं अलग सी वीडियो बना चुके हूँ, वहाँ पर मैंने सभी राज्यो की राज़्धानी ट्रिक के माधियम से याद करवा दी थी, ठीके, और मैंने सभी राज्यो की नए राज्यपाल जो बने हैं, उस सबसे पहले कुशन से अरुनाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है, इसका करेक्ट अंसर है पेमा खांडू, ठीके, पेमा खांडू, वरतमान समय में अरुनाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री है, अरुनाचल प्रदेश की राजधानी, आप सभी को पता होगी, इटा न जाएगी नेक्स कोशन तिरुपूरा के मुख्य मंत्री कौन है इसका करेक्ट अंसर है बिपलव देव वर्तमान समय में तिरुपूरा के मुख्य मंत्री है तिरुपूरा की राजधानी क्या है अगर तला ठीके चलिए नेक्स कोशन नागलेंड के मुख्य मंत्री कौन है इसक जलिए नेक्स कुशन मणिपूर के मुख्यमंत्री कौन है इसका करेक्ट अंसर है एन बीरेन सी है ठीक है एन बीरेन सी है वर्तमान समय में मणिपूर के मुख्यमंत्री है मणिपूर की राजधानी क्या है इंफॉल ठीक है नेक्स कोशन मिजोरम के मुख्य मंतरी कौन है इसका करेक्ट अंसर है जोर मंतंगा ठीक है जोर मंतंगा वर्तमान समय में मिजोरम के मुख्य मंतरी है मिजोरम के राजधानी क्या है आईजोल ठीक है मिजोरम के राजधानी क्या है आईजोल आपको यह चीज़े याद होनी चा तो अगर आप आंदुसपोट अंसर नहीं दे पाएंगे तो बच्चा भी आपपर हसेगा कि आपको इतनी से सिंपल सी चीज नहीं पता है, तो आप ट्रिक्के माधियम से याद कर सकते हैं, और फिर जिसे ऐसे भी याद है, तो सिंपल ऐसे भी याद रख सकते हैं, ठीके चलि ठीक है, next question, मेघालाई के मुख्यमंत्री कौन है, मेघालाई के मुख्यमंत्री है, कानराड संग्मा, ठीक है, कानराड संग्मा, वर्तमान समय मेघालाई के मुख्यमंत्री है, मेघालाई के राजधानी है, शिलोंग, चलिए, next question, सिक्किम के मुख्यमंत्री कौन है, सिक्किम क हो जाएगा सिक्के और सिक्के जो होते हैं गंगा नदी में डालते हैं ठीक है क्योंकि कोई मनत होती है तो बच्चे कोई बड़े बड़े लोग होते ना वो क्या करते हैं बच्चे या कोई भी हो वो गंगा नदी में सिक्के डाल देते हैं जब भे अपने कोई मनत पूरी करवानी होती है तो ठीक है तो सिक्के से हो जाएगा सिक्किम और गंगा नदी से हो जाएगा गंग टॉक इस तरह से याद हो जाएगा आपको कि सिक्किम की राजदानी है गंग टॉक है ना कैसे रिलेट गया आपने सिक्के से रिलेट गया गं ठीक है चले नेक्स्ट हिमाचल प्रदेश के मुख्य मंत्री कौन है हिमाचल प्रदेश के मुख्य मंत्री है जैराम ठाकूर ठीक है जैराम ठाकूर हिमाचल प्रदेश के मुख्य मंत्री है और हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला नेक्स कोशन उत्राखंड के मुख् होते हैं, यहां से question, पूछने के chances बहुत ज़्याद हो जाते हैं, ठीके, उत्राखण की रजधानी क्या है, देहरा, दुन, ओके, नेक्स्त कोशिन, पंजाब की मुख्य मंत्री कौन है, पंजाब की मुख्य मंत्री है, ठीके, कैप्टन, अमरिंदर सी है, पंजाब की मुख्य सभीकों पता है योगी आधित्यनात। चुछे को बिहार के मुख्य मंतरी ऑन के सब्कें आता है उंहीं आपको ट्रेक्के माधियम से यहाद करने के जुरूत नहीं होती है आप उनको आरामसे विञाद कर सकते हैं जैसे योगी आदितियनाद कितना ज्यादा नाम आता है इनका और जी राजधान का ठाऊ? बिहा करने के लिए किसी को पटाना पड़ता है तो बिहार की रास्थानी हो गई पटना ठीक है पटना बिहार से हो जाएगा बिहा करना और पटना मतलब बिहार जिसका करना हो या फिर जिससे करना है उसको पटाना पड़ता है तो बिहार की रास्थानी हो जाएगी पटना ठ वर्तमान समय में जारकर्ण के मुक्यमन्तरी है जारकंड की राज़दानी जावर Better हम पार्ध सब्सक्रांटी में मंता ऑब चेला हो बें म चाहिवाने जारक्डी की मुक्यमन्तरी भंगाल की रसधानी क्या है पस्छम बंगाल की रसधानी है कॉल करता है, ओके, नेक्स्ट, ओडिसा के मुख्य मंत्री कौन है, ओडिसा के मुख्य मंत्री है, नवीन पतनायक, वर्तमान समय में नवीन पतनायक, ओडिसा के मुख्य मंत्री है, चलिए, ओडिसा की राजधानी क्या है, भौवनेश्वर, नेक्स्ट कोशन, मद्धिप्रद करके जरूर बताःगा, और साथ में हैं, आपके रज्य के जो मुख्य मंत्री हैं उनका नाम भी ज़रूर लिखके बताःगा ठीक है, मैं मध्य परदेश से हूँ, तो मध्य परदेश के जो मुख्य मंत्री वो है शिवरा Singh चुहां जी, ठीक है, इस तरह से आपको comment करके बताना है आपके रज्ये का नाम और उसके सामने उनके मुख्यमंत्री का नाम चलिए, मद्य परदेश की रजदानी क्या है? भूपाल नेक्स कोशन चतिसगड के मुख्यमंत्री कौन है? चतिस गड़ के मुख्य मंत्री है भूपेश बगेल वर्तमान समय में चतिस गड़ के मुख्य मंत्री है ठीके चतिस गड़ की राजधानी है राइपूर राजिस्थान के मुख्य मंत्री कौन है राजिस्थान के मुख्य मंत्री है अशोक गहलोथ वर्तमान समय में राजिस्थान के मुख्य मंत्री है राजिस्थान के राजधानी क्या है जैपूर चलिये नेक्स स्कूशन गुज्रात के मुख्य मंत्री कौन है? गुज्रात के मुख्य मंत्री आप आप सभी को पता होगा क्यूंकि इनका नाम बार बार नियूज में सुनने के लिए मिलता है उदव ठाक रहे ठÑक है वर्तमान समय में महाराँस की मुख्यमंत्री है महाराँस की राजधानी सब जानते हैं मुंबई hai दो कैंकि सुनके मुक्य मंत्री कौन है इसका करेक्ट अंसर वर्तमान समय में कौना हैं गवाह стал कन THIS कौन है गोवा की मुक्य मंत्री एं प्रंवोद सावंत क्थिकल वर्तमान समय में कौना प्रणین का पंद जी नेश्च कुशन के मुक्य suffers मुख्य मंत्री कौन है केरल के मुख्य मंत्री है पिनराई विजियन वर्तमान समय में केरल के मुख्य मंत्री है केरल के रजधानी है तिरुवंत पुरम नेक्स्ट कुशन तमिल लाडू के मुख्य मंत्री कौन है इसका करेक्ट अंसर है दिखिए नए मुख्य मंत्री बने है याद रखेगा, इनका नाम है M.K. स्टालिन, वर्तमान समय में तमिल नाडू के मुख्य मंत्री है, चलिए, तमिल नाडू के राजधानी क्या है, चन्ने, नेक्स्ट कोशन, आंदर प्रदेश के मुख्य मंत्री कौन है, आंदर प्रदेश के मुख्य मंत्री है, जग मोहन रे के चंदरशेकर राव तेलंगाना के मुख्य मंत्री है और तेलंगाना की राजधानी है है अंदरप्रदेश तेलंगाना दोनों एक राज्जित है अलग हो गए और अंदरप्रदेश तेलंगाना से अलग हो गया तो अंदरप्रदेश अमर हो गया अमर से हो जाएगा अमराव और तेलंग गाना है इसके राजदानी है हैईदराबाद ठीक Hey friend Brothers तरह से याद हो जाएगा कि तेलंग गाना की राजदारी है है थाराबाद क्योंकि कोई गाना गा रहा है जिसका गाना सुनके हम है रान हो गए दिखें वर्तमान समय में 28 राज्य हैं और 8 केंदर शासित प्रदेशें तो दो ऐसे केंदर शासित प्रदेश है जहां पर विधा सभा ठीक है चलिए तो दिल्ली और पुदुचेरी दो ऐसे केंदर शासित प्रदेशें दो ऐसे यूटी है जहां पर विधान सभाएं है और विधान सभा है तो वहां पर मुख्य मंत्री भी बनाने पड़ेंगे चलिए दिल्ली के मुख्य मंत्री कौन है दिल्ली क्या है ए पुदुचेरी की मुख्यमंतरी कौन है तो वह है एन रंगा स्वामी जहां पर विदां सभा होने की वज़े से महां पर मुख्यमंतरी बनाएं जाते हैं और जितने 6 केंदर शासित प्रदेश है वहाँ पर विधान सभाई नहीं है जम्मो कश्मर और लद्धाक में पहले थी विधान सभा लेकिन जब इसको एक केंदर शासित प्रदेश में लाया गया 31st October 2019 को तो यहाँ पर विधान सभाई भंग कर दी गई समाप्त कर दी गई वह सिफ अब उपराजयपाल होते हैं ठेके उपराजयपाल ही होते हैं जम्मो कश्मिर और लद्धाक में मुख्य मंत्रे नहीं होते हैं यह सारी चीजें मैं बेसिक से समझा चुके हूं जब मैं आप लोगों को सविधान पूरा कवर कर वा रही थी तो वहां पर मैंए A to Z चीज़े आपको अच्छी तरु से समझा दी है कि मुख्य मंत्री actually में होते कौन है किसको बनाया जाता है मुख्य मंत्री में राज्यों में जो विधान मंडल है उसमें विधान परिशत और विधान सवाएं जो होती है उसमें क्या difference है और विधान परिशत किसके सराज्य में है किसके सराज्य में नहीं है यह सारी चीज़े में आपको सविधान जब complete करवा रही थी तो वहाँ पर A to Z चीज़े समझा दी गई है आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी प्लेलिस्ट का नाम है भारती सविधान वहाँ पर आपको बेसिक से सारी चीज़े A to Z मिल जाएगी करीबन 70 वीडियो बना दी गई है उस टॉपिक के उपर ठीक है सविधान के उपर और पूरा हमने कवर करवा दिया है चलिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो हमारी चैनल को प्लेज जरूर सब्स्राइब कर दें वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें बिलकुल नियू अपडेट है ठीक है